इसलाम लेकुम स्टूडेंट्स, कैफ के online admissions, online classes के लिए RISE के start हो गई है, तो admission form online कैसे fill करना है और submit करना है, इस हवाले से मैं आपको guide कर देता हूँ, तो browser आपने open कर लेना है अपना और इसमें आपने RISE की जो official website है, RISE school.edu.pk, यह RISE की official website है, इसको आप open करेंगे, और open करने के बाद यह home page आपके पास open हो जाएगा, तो home page पे आप देख रहे हैं कि आपको right upper corner में एक RISE online के नाम से बटन नजर आ रहा है, आप इसके थू भी जाके admission form open कर सकते हैं और यह नीचे आपको नीचे भी नजर आ रहा है यह बिल्कुल home page पे, registration for CAF online classes, March 2022 attempt, ठीक है जी, March 2022 की जो attempt है, ICAP की new scheme के accordingly, उसका आप admission यहां पे, classes के लिए RISE के admission form आप यहां से submit करेंगे, ठीक है जी, तो यह link के उपर button के उपर हमने click किया, तो यह आपके पास, जो है वो, admission form जो है RISE का, यह open हो गया, ठीक है, तो इसको आप नहीचे तरीके से read करना है, मतलब जैसे यह title के नीचे एक note लिखा हुआ है, कि सबसे पहला काम आप क्या करेंगे, कि RISE के bank account में आप fee submit करेंगे, मतलब fund transfer कर लें, अपने mobile banking app के through कर लें, internet web browser के through अपना bank account open कर लें, उसके through transfer कर लें, यह किसी भी method से आप online transfer, fund transfer कर सकते है RISE के bank account में, और उसका evidence आपको इस form में attach करना पड़ेगा, ठीक है, other options में फिर यह है कि आपको bank में जाना पड़ेगा, और वहां पर जाके आप RISE के bank account में पैसे submit कर वाइंगे, ठीक है, और मतलब क्या है कि आपको CNIC की picture और fee जो आप RISE के bank account में transfer करेंगे, उसकी picture यह दो pictures आपको यह form fill करने के लिए required होगी, ठीक है, तो form के बिलकुल अगर हम last में आएं तो आपको यहां नजर आ रहा है, कि यह RISE के bank account की information है, अब यह bank account का title लिखा हुए RISE Premier Virtual Private Limited और नीचे account number दिया गया है, ठीक है, यह मिजान bank account है जो हमारा यहां फैसल टाउन लहोर में है, तो इस account में और इस branch के इस account number में RISE के आपने पैसे submit करने हैं, ठीक है, तो यहां बाकी terms and conditions सारी आपकी लिखी हुई है, कि online lectures के हवाले से terms and conditions सारी जो RISE की हैं, वो सामने लिखी हुई है, तो आपने इनको अच्छे तरीके से पढ़ लेना है, समझ लेना है, ठीक है, फिर इन सारी terms and conditions जिनके सारी blue check लगे हुए हैं, आपने इन सब को पढ़ना है समझना है, और फिर आपने last पे जो है, इसमें अपने confirmation देनी है, कि आपने ये सारी terms and conditions आपने पढ़ ली हैं, और आप इन सारी terms and conditions से agree करते हैं, तो ये last वाला check जो है आपने, इसको अपने लगा देना है, ठीक है, last check, तो ये compulsory है, ठीक है, मतलब ये सारे tick लगे होने चाह इसमें के option check डौनी चाहिए, ठीक है, फिर फर्दर आप मतलब अपनी personal information देंगे, इसमें आप CNIC की या बे form की जो picture है, वो यहां पे attach करना बहुत जरूरी है, अदर्वाइस आपका form जो है वो process नहीं होगा, और आपको rise की तरफ से कोई call भी नहीं आएगी, ठीक है, अगर आपने fee evidence या CNIC की या बे form की picture attached ना की, तो आपका form further process नहीं होगा, वहीं stuck हो जाएगा, ठीक है, process नहीं किया जाएगा further, तो आप अपनी personal information, father की information को emergency के लिए contact number, किसी third person का वो आपने यहां लिखना है, फिर आप यहां से last में देखिए, आप subjects अपने जो है, वो select करेंगे, तो आप जूँके ICAP की नई scheme आगी है, तो new scheme के थूँ आपका, का F1 जो पहला paper होगा, का F1 होगा, तो आप यह drop down arrow के उपर click करेंगे, और नीचे आपको एक list open होगी है, का F1 में यह चार teacher हैं, online में आपके पास, उमेर शिराज साहब हैं, और आगे उनकी fee लिखी हुई है, 20,000, फिर नासिर अबास साहब, आगे उनकी fee लिखी हुई है, और सर नवीद अंसारी, यह special batch होगा, intro plus F1 के साथ, और last में जमशेद बर्ट साहब, इसकी fee है, 10,000, तो मतलब के 8, का F के 8 subject हैं, और 8 के 8 subjects और उनके teachers और आगे उनकी fee जो है, वो mention की गई है, तो आप अपनी मर का जोन सा भी teacher आप select करना चाते हैं, आप कर सकते हैं, तो for example, यहां पे हमने उमेर शिराज साब F1 में select कर लिया, तो अब आप बिलकुल bottom में जाएंगे, तो total fee आपकी साथ साथ calculate हो रही होगी, ठीक है, तो मतलब हमने का F1 लिया था, F1 और फिर हम last subject जो है का F8 audit, इसमें हम Sir Aasif का नाम select कर लेते हैं, ठीक है, तो यह देखें, 20,000 आपका F1 का और 20,000 का F8 का, तो यह बस बताने के लिए था, आपको सिर्फ समझाने के लिए, तो यह total fee आपके 40,000 यहां पे calculate होके आगी है, ठीक है, तो अब यह है कि 40,000 का जो 40% है न, वो आपने अभी pay करना है, पे कर सकते हैं, ठीक है, अदर्वाइस यह आप times and conditions में आप देखेंगे, तो यह last वाली जो options है, यहां पे लिखा हुआ है कि first installment कितनी होगी, 40% of your total fee, मतलब जितने subject आपने out करने हैं, उसे इसाब से total fee आपकी for example, एक लाख बनी है अगर, निसाल के तो आप उसका 40% अभी pay क करेंगे, और 60% जो होगा वो आपका, आपने pay करना होगा within one day of icap result, ठीक है, जब icap result आ जाएगा, तो उसके एक दिन के बाद, मतलब एक दिन के अंदर अंदर आपने pay करना है, result से अगले दिन आपने pay कर देना है उसको, ठीक है, तो यह terms and conditions सारी इसमें लिखी हुई है, तो आपने CNIC की picture और last में क्या करेंगे, जब आप इस bank account में पैसे submit कर लेंगे, तो फिर आप क्या करेंगे, उसका screenshot जो है slip का, पूरी slip का, ठीक है, इसमें ध्यान रखिएगा कुछ students जो है, वो picture complete नहीं बनाते, तो voucher जो होता है, खास तोर पे जो printed form में voucher होता है, जो आप bank मे जाके पैसे submit करते हैं, तो उसकी पूरी की picture लेनी है, ठीक है, कोई मतलब कोई उसका part जो है, वो picture में cut ना हो, ठीक है, उसमें कुछ serial number होते हैं, जो हमें required होते हैं, तो आपने उसको ध्यान से पूरी picture बनानी है, और कोशिश करें, clear picture होनी चाहिए, ताके वो easily readable हो, अगर blur ह होगी picture हो, तो जाहर हमें समझ नहीं आएगा, और आपका form किसी भी वज़ा से, वो delay हो सकता है, तो इसलिए आपने picture अच्छी सी बनानी है, voucher की, और अगर online bank transfer करते हैं आप, तो फिर तो screenshot लेंगे आप, तो वो बिल्कुल clear होता है, लेकिन जब camera से picture बनाएंगे voucher की, तो ये सारा form complete करके आपने हर एक option, खास तोर पे जिन options के साथ steric लगा होता है, मतलब ये red जैसे star लगा हुआ है, तो मतलब क्या है कि CNIC number mention करना compulsory है, जरूरी है, तो ये सारी options आपने fill करनी है, CNIC की और free voucher की pictures attach करनी है, और last में क्या करेंगे, आप submit कर देंगे, ठीके, तो submit के button पे आप click कर देंगे, तो last में एक आपको confirmation message भी आएगा, कि आपका form successfully submit हो गया है, ठीक है student, further अगर आपको कोई issue हो, तो ये बिलकुल last में एक contact number दिया गया है, आप इस पर contact कर सकते हैं, अगर आपको online form submit करने में कोई issue आ रहा हो, ठीक है, मतलब picture attach नहीं हो रही है, ये issue आ रहा है, तो आप इस number पर contact कर सकते हैं, ठीक है, अगर आपको subjects के हवाले से, या teachers के हवाले से को information लेनी हो, तो आप हमारे admission office के number पर call करेंगे, ठीक है, अगर आपको